यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ उन्नाव में पेश की गई घटनाओं के आरोपियों को तुरंत फासी के सजा दी जाए महिलाओं ने हिमाचिर प्रदेश में बढ़ते महिला अपराधों पर भी चिंता जताई है महिलाओं का कहना है कि जब तक आरोपियों को कड़ी सजा नहीं दी जाएगी तब तक वो इसी तरीके के मामले सामने आते रहेंगे और उनकी ओर से प्रदेशन की आ जाता रहेगा आज यहाँ पे नहन शहर के एतिहासिक बस्टेंड के अंदर समाजिक संगठनों दौरा अखिल भारती जनवारी महिला समीती, सेफाई, नोजवान सभा और तमाम महिलाओं के और समाजिक संगठन जो अलग-अलग समाजिक के अंदर काम करते हैं उन सभी के दौरा आज यहाँ पे यह जो देश के अंदर और प्रदेश के अंदर महिला हिंसा के मामले लगतार जो बढ़ते जा रहे हैं और छोटी बच्चियों के साथ जो अपराद आज सामने आ रहे हैं उसके खिलाफ हम यहाँ पे मौन और मुख पे पट्टी बांद कर बिरोज प्रदेशन कर रहे हैं क्यूंकि देश के अंदर 2016 के बाद जो है हर रोज 106 केस जो है महिला हिंसा के सामने आ रहे हैं एक बच्ची से रेव हुआ वो सबकी बच्ची है तो हमको इन समेधन शीन मुद्दों पे सबको इकठा होना चाहिए हमेशा अभी हाल ही में कितना दर्दनाक वाक्या हुआ कठवा में वो बच्ची बेशक मुहमडन थी लेकिन बच्ची तो बच्ची थी ना सबकी बच्च नहीं रचना जाये